अब जो है डिबेट बहुत ही एहम कंटेस्ट होगा दो टीमों के दर्मियान कंटेस्ट होगा और अभी जो कंटेस्ट हो रहा है नाइन जुनियर के दर्मियान है नाइन ब्रैवो और नाइन चारली के दर्मियान दिल इंसान की बेतर जो है रानुमाई करता है नाइन चारली क प्रफसे बिस्मिल्लाइ रख्मान ररहीम जनाब असाद्द कराम और मेरे प्यारे साथियों अस्सलाम आरे को प्यारे दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि हमें दिल की आवाज सुनी चाहिए या फिर दिमाग तो दिल की आवाज को हदम अगर अवारे सामने को की मौका है तो सबसे पहले जो हमारे दिमाग है वह दे अगर में यह काम करता हूं तो मुझे इससे फायदा या पर मेरा नुक्सान हो जाएगा या फिर करना चाहिए यह उसके सचे सिर्फ चैनले गोओज निकल जाती लेकिन हमारा दिल होता है वह हमेशा होता है मैं रिए करना है बस करने हुँ हमें कहता है रस तुकार दे और कि हमारे हाथ olhar गर अगर इनसान को मांट एरिस पर चड़ने तो वो पहले तु दिमाग ये कहेगा भई वहाँ पर ठंड होगी बर्फानी जो कहां तूफान भी आ सकते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड होगी यार तू ऐसा ना कर लेकिन जो दिमाग होता है दिमाग जो दिल होता है हमारे हमारा जो दिल होता है वो ये कहता है बस तू कर दे इसको आगे जो होता है वो देखा जाएगा पहले एक मरतबा तू ये कर तू सही फिर जो होता है वो देखा जाएगा जिस तरह हदरत इबराहीम अलाही सलातु असलाम को नमरूद ने जब आग में फैका तो हदरत इबराही कSwड़ दो नाॉज बला। लेकिं जो दिल था वो कह रहा था कूझ जा कूझ जा ते रा अला तेरे साथ और हञजरत इब राहीम यस्ते ऑत स्वाथ यसार हुथ AG buoy यह जिस तरह दिल कीमानी था Allah Ta'ala, जिससरा दिल कह रहा था, कि Allah Ta'ala तेरे साथ है, तूजे कुछ नहीं हो सकता, अधरती अमराहीम holiday, ये जिससरा दिल की बात भानी, और वो जुह है आटिश आद्में गिरे, अधरको पुद पड़ा, आटिश नमरूद में इशक, हक्ले मैयार है महवे, दिमाग की बात भी माने और दिल की बात भी लेकिन हर वक्त इसी तरह नहीं होना है हर वक्त हम इसी तरह नहीं करना है कि हम दिल की बात भी मान रहे हर वक्त हमने इसी तरह नहीं करना है कभी कभी हमें दिल की बात भी मानी होती है सिर्फ और सिर्फ दिल की कभी हमें दिमाग की बात माने पड़ती है लेकिन मैं दिल के साथ हूं हमें हमेशा मैं तो कहता हूं दिल की बात ही माननी चाहिए अच्छा है दिल के साथ रहे पास बाने अकल लेकिन कभी कभी इसे तरहा भी छोड़ दो हमें हमारे पास जो दिल है हमारा दिल है उसकी बात हमें मानने चाहिए क्य हमेशा अगर एक इनसान अगल के साथ काम करते रहेगा तो जो अपिचियूनिटीज हैं उसके पास जो उसकी अपिचियूनिटीज हैं मुझाय होती रहेगी क्योंकि वो डिसीजन लेता रहेगा फैसले रहेता रहेगा और वो जो अपिचियूनिटीज हैं उसके पास मुआके मुजाय होते रहेंगे अकल की रफाकत ने ना मुराद ही रखा अकल की रफाकत ने ना मुराद ही रखा जिल्ड़ी में काम आई तो डिल की राश्नी तरह शुक्रिया बिस्मिल्ला रह्मान रहीम मोथरा मसाध्दा अकृम और मेरे प्यारे साथियो असलाम वालेकूम आज میں आपको बताूँ भा कि आपको अकल की सुनी चाहिए या दिल की मेरा तक्यूल, میरा ख्याल, میरी सोच ये कहती है कि हमें अपना दिमाग की सुनी चाहिए क्योंकि दिमाग ही है जो हमारी रहलुमाई करता है हमें अच्छे और बुरे में तमीज सिखाता है कि ये अच्छा है और ये बुरा है अगर दिल क्याता है अगर दिल ज़बात में काम करता है कि अगर माउंट एवरेस पर तुम चड़ जाओ लेकिन अगर आपके पास दिबाग ही नहीं होगा आपकी सोच ही नहीं होगी तो आप कैसे चड़ सकोगे आपको चड़ना ही नहीं आएगा अगर आपको उस पे चड़ना ही नहीं आएगा अगर आपने कोई काम करना है तो आपको अकल पहले होगी आपके जेन में सोच होगी कि मैंने ये काम इस तरी की से करना है तो आप कर सकेंगी, दिल तो जफ़ात में कुछ भी कर जाता है अकल ने एक दिन ये दिल से कहा ये दिन विजदे के गूले भटके की रहनुमा हुमे कियुकि ये हमें रहनुआई करती है अच्छी और बुरे रास्ते में तमीज सिखाती है और अकली वो चीज है जिससे इंसान अपने बड़े बड़े जानवरों बड़ी बड़ी मखलूपात पर कब्जा कर लेता है जैसे एक मिसाल है एक बढ़ाई था जो कि जंगल में बिंजरा बना रहा था तो उस उपर से एक शेर आ गया उसने का ये क्या कर रहे हो बड़ाई को पता चल गया कि ये मुझे खाने वाला है तो उसने का कि मैं जंगल के बादशा का घर बना रहा हूँ तो उसने कहा कि मेरे जैसी मखलूप इसमें कैसे पूरी आ जाईगा तो उसने कहा अगर तुम्हें यकीन नहीं है तुम इसके अंदर जा के देख लो जैसे ही वो अंदर गया तो बढ़ाई ने वो दर्वादा बांद कर दिया इस तरह इनसान अपनी अकल से अपनी बड़ी बड़ी मखलूकात पर अपने से बड़ी बड़ी मखलूकात पर काबू पा लेता है हमें अच्छी सोच रखनी चाहिए क्योंकि जैसे हमारी सोच अकल में होती है और हमें अच्छे अंदाग में हर चीज़ को करना चाहिए और अपने आपको सोच की बेतरी से अपने आपको बेतर बनाना चाहिए और ये समझ लें कि बेसर शक्सियत का नाम ही सोच है शुगरिया चरमसाक़ और मेरे अजिप वाली को आज के इजा दिल की बात पो सुनना चाहिए या दिमाग की तो मेरा ख्याल ये है कि हमें दिल की बात को सुनना चाहिए भाई सहे ठीक कह रहे थे कि अगर दिमाग ही नहीं होगा उसके पास तो सोच कैसे बनेगो उसकी उसके अंदर ख्याल कैसे पैदा होगा कि मुझे इसके उपर चड़ना है कैसे चड़ना है अगर दिमाँ होगा तो उसके पास ख्याल आएगा और अगर दिल होगा उसके पास वो दिल की बात कुमानेगा तो उसके अंदर जजबा पैदा होगा उसके अंदर ताकत आएगी ताकत तो दिल की ही सी रानी ये साफ दिखाई दे रहा था कि अगर तू इसमें खूदेगा तेरा तू नुफ्टान ही होना है ना लेकिन दिख कह रहा था तू हक पर है तू हक पर है तू हक पर है तुझे कुछ नहीं होगा खुदात मेरे साथ है तुझे क्या होना है तू हक पर है खुद जाती इस बात की क्या परवा करते हैं इसी च्जपे का लंदराना की तस्वीर कशी करते हैं शायर मश्रिक परमाते हैं कि बेखतर खुद पड़ा यानि कि उसको कोई फोखो खतर नहीं था बेखतर खुद पड़ा आथिशे नमरूद में इस्च बेखतर पूद पड़ा आतिशे नमरूद मेश्क अकले मयार है महवे तमाशा लबे बाम अभी तो एक और वागा आता है कि जब्धदर को आप देखने एक हजार कुफार जो हत्यार से लेस हैं दिखाई देता है साफ अकल तो यही सोचती है कि तीर सो तेरा नहते मुसल्मान उनका क्या मुकाबला करेंगी अकल तो यही कहती है साफ दिखाई दे रहा है तुमें कि तुम उनके साथ मुकाबला करोगे तो नुक्सान होगे तुम हार जाओगे तुम्हारा नुक्सान होगा मगर दिल कहता है कि तुम्हारी लडाई महास पता उशिकास पर मगनी नहीं है क्यों तुम ऐसा कहते हो कि मैं अगर निए इसके साथ लड़ूँगा तुम्हें हार जाओंगा अल्ला ताला तुम्हारे साथ है ये दिल की बात सुनी उनने जबा पैदा हुआ अल्ला ताला ने भी मदद कर दी एक हजार एक हजार लश्कर के तर सामने 313 मुसल्मान सीना सकुर हो जाते है यही वजा है मैदाने कर्बला में हजरते अली रजिया लड़ूँआ अन्हों अपना कुल असासा अपना कुल सर्माए हया क्यों बेचने पर मजबूर हो जाते है यही वजा है वरना साथ दिकाई देता है अकल कहती है कि अगर तू इसके सामने टिकेगा तो तू उस्तवाई पाएगा मगर दिल कहता है कि यार तुझे इसी की सरफ चाहिए ती दुनिया की दुनिया में तु शिकास्त का जाएगा तू हार जाएगा लेकिन अगर हार को हो मान जाते तो वो बैठ जाते होदाई ले ले दिल कहता है जजबा है इसके अंदर ये इन्सान की ताकत को बनाता है इन्सान की ताकत इसे परमाद करती है ये इस असवा है दिल का जो की कहता है कि तुकर जा तुझे कुछ नहीं होगा लेकिन एक शर्त है कि तू हग परोना चाहिए हग परोगा अल्ला तेरे साथ होगा दिल जद्वा पैदा होगा तांकत बढ़ेगी तो इंसान कुछ भी कर सकता है कुछ भी कर सकता है वरना कुछ लोग तो आंकों के लागा अकल से भी हैंते होते हैं शायद शायर ने उन्हीं के बारे में कहा है कि अकल के अंदों को हमेशा उलट नजर आता है अकल के अंदो just को हमेशा उल्टा नज़र आता है लेला नज़र आती है मुज्नू नज़र आता है हदीश में है कि जो अगर इनसान के जिसम के えक फून का लोठडा है वो महाद पे फून का लोठडा ही नहीं उसके अंदर बहुते जिस बात को अहसासात और ख्यालात समाए हुए है वो ही उनको पर्मान दे चड़ाता है कहा जाता है कि अगर दिल इनसान का सही होगा तो उसके सारे आउजा सही काम करेंगे तो एक और हदीस है कि वो दिल है वो दिल है वो दिल है के अगर इंसान का सारा जिस्म खराद हो जाए इंसान का दिल ही ठीप हो तो वा पूरा जिस्म करी कान पर दादे है। अकल वालों के नसीमों में कहां मधधा जाते गरामी अकल वालों के नसीमों में कहां दो के जुनूँ ये तो इस तुबाले हैं जो हर चीज नुटा देते हैं बिस्मिल्लाइ रह्माई राखीम प्यारे साथियों अससलामु आज का जो मेरा मुदू है कि दिल की बात सुनी जाए या दिमाग की मेरे साथी ने करा है कि दिल की बात सुनी जाए ठीक है कि दिल की भी ठीक है जबा होना चाहिए लेकिन दिमाग भी होना चाहिए अगर दिमा के ने के ऊपुरस की तरफ देख गें तुम कल घंनार था कि युर क माज मैं ऐसे इसके बारे में देखते हैं कि हमेस को कैसे करना चाहिए उसके दिमाग नहीं है वो कैसे सोचे कि यह गलत है हम जब उससे देखते हैं तो हम कहते है कि इसके पास दिमाग है इसके अ कर नहीं है हमने कभी यह नहीं का कि इसके पास दिल नहीं है दिमाग जो है वो हमें अच्छे और बुरे में फार्क करने की सलाहियत पैदा करता है वो हमें बताता है कि यह काम अच्छा है यह बुरा है अगर दिल है तो हो कहता है कि यह काम तुमने करना है इसके पीचे लग जाओ, ये काम सही है ये गलत है, ये दिल भी बताता है, ये हमें सिर्फ दिमाग बताता है, ये तुमने लिए सही है, ये गलत है, दिल तो कहता है कि तुम इसकाम की पीचे लग जाओ, दिल तो कहता है कि नाज गाना करो, तुम ये काम करो, जो तुमने मेरे खियाल है कि हमें जूरी का जो भी डिस्रीजियन लेना हो तो हमें अपने दिमाग की सुनी चाहिए तो हम शहर भटक भी सकते हैं शुक्रिया बिस्मिल्ला रख्मान रख्मान रख्म महतरम असाद्ध कराम और मेरे पहरे साथियों अससलाम अलेकुम आज के इस मुबाइसे का उन्वान ये है कि दिल की आवास को सुना जाए या दिमाग की मैं दिल की आवास को सुनने के हक में हूँ इंसानी जिसम का बादशाद दिल है इंसानी जिदगी की बुनियाद दिल है इंसान में जजबात और एसासाद को दिल पैदा करता है हैं तू एक क्या करेगा जा वापस क्यों अपनी जान खत्रे में डालता है लेकिन उन्हों ने अपने दिल की आवास को सुना और दुश्मनों के सफ में खल्वली मचा दी मेरे साथी सायर भाई कह रहे थे के पहले सोच आती है फिर जजबा पैदा होता है मैं ये कहना चाहूंगा कि आपका दिमाग एक बंदर की मानिद है रोजाना आपको हजारा सोच आती है लेकिन आप उनको अमली जामा तो नहीं पहना सकते जब तक आपके पास जबा नहीं होगा आप सिर्फ उसी सोच को अमली जामा पहना सकते हैं जिसके लिए आपके अंदर दिली जब जजवा होगा और उसको पूरा करने के लिए आपके अंदर भरपूर जब जब जजवा पैदा होगा तब ही आप उस सोच को मुकमल कर पाएंगे शुक्रिया बिस्मिल्ला रह्मान रहीम मुद्रा मसाद्दा कराम और मेरे प्यारे दोस्तों असलामु आलेकुम आप मेरे जो डिबेट का टॉपिक है उसका उन्वान है किस की बात माने जाए दिल की या दिमाग की मैं दिमाग की बात को मानने के हक में हूँ अगर इनसान के पास दिमाग नहीं होगा तो इसमें जजबा कहां से आएगा में जो चीज़ है वो तो दिमाग है दिमाग ही इनसान को बताता है कि ये अच्छी चीज़ है ये पूरी चीज़ है दिमाग ही इनसान को सब कुछ बताता है दिमाग अगर ना होता तो दिल पता हो, असल यह चीज़ है में दिमाग, जो मेरे अभी फवाद भाई ने कहा, कि एम मालम के दिल में जजबा आया, कि सामने के पांच जहाद है, इसको मैं कैसे, इसको मैं अराम से पांश पांश काड़ूँगा, अगर इसके पांश करता है, तो यह पांश के पांश को एक जहाद है, और यह वाली चीज़ मेरे लिए बुरी है, इसके अलावा इनसान की जो शक्सियात होती है उसके जो इनसार होता है वो इसके सोच पर होता है जैसे उसके सोच होगी दिमाग की सोच होगी मसमत तो उसकी शक्सियत नि किसी होगी वो हाई चीचे खुश होकर बात करेगा पॉसितिव बाת करेगा शुकरिया